बहुत ही कड़वा है, पर परम सत्य यही है। माता पिता की नसीहत हर किसी को कड़वी लगती है, पर उनकी वसीयत उतनी ही अच्छी लगती है। देश विदेश में बैठे सभी दर्शकों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं हूं मोहित Kamal Shrimali और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और आज का राशिफल यानी कि 30 मई के इस विशेष एपिसोड में। साथ ही आप सभी को बधाई और शुभकामनाएं देना चाहूंगा जिनका आज जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद भी करना चाहूंगा, आपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर मेरा और मेरी टीम का मोटिवेशन बढ़ाया है। और वहीं अगर आप नए हैं इस चैनल पर, पहली बार आए हैं, तो कृपया कर इस एपिसोड को पूरा देखिएगा, अंत तक देखिएगा। अगर अच्छा लगे तो अवश्य ही इस चैनल को सब्सक्राइब कर मेरा और मेरी टीम का मोटिवेशन बढ़ाइएगा। चलिए बात करते हैं पंचांग की। तारीख 30 मई 2024 से और दिन गुरुवार का है। विशेष उपाय में आज मैं आपको बता रहा हूं नारियल के तीन विशेष उपाय जिनको करने से आपकी मनोकामना पूरी हो सकती है और इसके लिए आपको इस एपिसोड के अंत तक बने रहना होगा। बात करते हैं पंचांग की तो संवत 2081 का ज्येष्ठ कृष्ण पक्ष चल रहा है। सप्तमी तिथि है सुबह ग्यारह बज के चौवालीस मिनट तक, जिसके पश्चात अष्टमी तिथि आरंभ होगी। धनिष्ठा नक्षत्र रहेगा सुबह सात बज के इकतीस मिनट तक, जिसके पश्चात शतभिषा नक्षत्र आरंभ होगा और चंद्रमा आज के दिन कुंभ राशि में विराजमान रहेंगे। राहु काल का समय आज के दिन दोपहर के डेढ़ बजे से लेकर तीन बजे तक है और शुभ चौघड़िया मुहूर्त आज के दिन दो बार प्राप्त होगा। सबसे पहले आपको शुभ चौघड़िया मुहूर्त सुबह के समय मिलेगा पांच बज के पचास मिनट से सात बज के बीस मिनट तक और इसके पश्चात ग्यारह बज के पचास मिनट से एक बज के तीस मिनट तक। इसी के साथ में यात्रा के लिए आज के दिन शुभ दिशा आपके लिए रहेगी पश्चिम दिशा एवं उत्तर दिशा और दिशाशूल दोष दक्षिण दिशा और आग्नेय दिशा में लग रहा है। आग्नेय को इंग्लिश में हम कहेंगे साउथ ईस्ट दिशा। तो अगर दक्षिण दिशा या आग्नेय दिशा में आप यात्रा करने वाले हैं तो इस बात का अवश्य ही ध्यान रखिएगा कि दही खा करके आप अपनी यात्रा आरंभ करें तो बेहतर रहेगा। यह दिशाशूल दोष का परिहार है। फिर बात करते हैं सूर्योदयकालीन कुंडली में शुभ ग्रह योगों की। तो आज के दिन आश्रय योग, संख्या केदार योग, गज केसरी योग, सुनफा योग, अधम योग, लक्ष्मी योग और मृति योग का आपको साथ मिलने वाला है। अगर आप बार बार ये सवाल सोचते हैं, दिमाग में आता है कि मेरी कुंडली में क्या राजयोग है और राजयोग है तो उसका मुझे परिणाम कब देखने को मिलेगा, क्या मेरी कुंडली स्ट्रांग है, पॉजिटिव है, इसके अंदर क्या ड्रॉबैक्स हैं और कौन सी स्ट्रीम मेरे लिए बेहतर रहेगी, मुझे किस दिशा में आगे बढ़ना चाहिए है, मेरे बच्चे क्या करियर चूज करने चाहिए हैं, ये सभी सवाल जो हैं, इन सभी सवालों का उत्तर आपको इस नंबर पे मिल सकता है टेलीफोनिक कंसल्टेंसी के अपॉइंटमेंट लेकर के। पर अगर आप ये जानना चाहते हैं कि आपको कौन सा रत्न धारण करना चाहिए, क्या रुद्राक्ष धारण करना चाहिए, आपकी कुंडली में राजयोग कब और किस तरीके से आपको फायदा पहुंचा सकते हैं, कुंडली में दुर्योग क्या है, तो संपूर्ण राजयोग जन्म पत्रिका आप आज ही अपने लिए मंगवा सकते हैं। ये राजयोग जन्म पत्रिका जो है, जिसे संपूर्ण राजयोग जन्म पत्रिका कहा जाता है, इसमें आपको अंक ज्योतिष, वैदिक ज्योतिष और लाल किताब अनुसार अपनी पूरी कैलकुलेशन मिलेंगी। इसी के साथ में जो राजयोग हैं और दुर्योग हैं उनका पूरा विवरण आपको अपनी कुंडली में मिल सकता है। चलिए बिना देरी किए शुरुआत करते हैं आज के राशिफल की, और सबसे पहले बात करूंगा मेष राशि से। आपके लिए इलेवेंथ हाउस में चंद्रमा है, जन्म तारा का सात, अष्टक वर्ग में थर्टी टू डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन 75% इस समय में आपके लिए पॉजिटिव है। ऐसे समय में अपनी मेहनत का फल प्राप्त होना, अटका हुआ धन वापस से मिलना, ये कहा जाए घर के अंदर खुशी का माहौल रहना, ये सभी चीजें इस समय में देखने को आपको अवश्य ही मिलने वाली हैं। खासतौर पे व्यापारी वर्ग जो है, इस समय में आप थोड़ा और अपने आप को झोंक करके देखिए, आपको इसका परिणाम सुखद ही प्राप्त होगा। नौकरी पेशा लोग जो इस समय में चिंता ज्यादा कर रहे थे कि मेरा इंसेंटिव कैसे बनेगा, मेरा टारगेट पूरा नहीं हो रहा है, मैं किस तरीके से आगे बढ़ सकता हूं, आप अपने सीनियर्स का इस समय में 110% सपोर्ट प्राप्त करने वाले हैं। मांग करके देखिएगा, आपको इस समय में कोई नकार नहीं सकेगा। स्वास्थ्य में भी सुधार होगा। तो वहीं इस समय में यह कहा जा सकता है कि अगर आप यात्रा कोई करने वाले हैं, खास तौर पे कमाई के तौर पे, तो यहां पे इस यात्रा से शानदार लाभ आपको मिलने वाला है। यह कहा जाए कि भाग्य का साथ इस समय में मिले तो कई ऐसे लोगों से मेल मुलाकात हो सकती है कि जिस काम के लिए गए थे शायद वो पूरा ना हो, पर उसके बदले अनेकों ऐसे काम और मिल जाएं जिससे कि उस काम को आप भूल ही जाएं। दस रुपए के काम की जगह आप जो स्ट्रेस ले रहे थे उसकी जगह सौ रुपए के काम अब आपके पास में ऐसे ही उस यात्रा के कारण बन सकते हैं। यंगस्टर्स जो इस समय में नौकरी के लिए प्रयास कर रहे थे, आपके लिए काफी ज्यादा बेटर टाइम कहूंगा कि यहां पर एक बार कोशिश और आपको करनी जरूर चाहिए है। यहां पे आपको आपकी नौकरी मिल सकती है। शुभ रंग रहेगा येलो कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फोर। अब बात करते हैं वृषभ राशि की। तो राशि भाव से चंद्रमा टेंथ हाउस में प्रवेश कर चुके हैं, वध तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 18 डॉट्स हैं। ये सिचुएशन ओवरऑल देखें तो 67% सपोर्टिव है, जिसके कारण चीजें बेहतर होती नजर आएगी। मानसिकता में बहुत ज्यादा बड़ा बदलाव इस समय में देखने को मिलेगा। सोच जो है वो सकारात्मक बदलने वाली है। अब इसके कारण आप ये देख सकते हैं कि जो काम कर रहे हैं उसमें अपने आप को झोंकने की काबिलियत और ज्यादा है और वहीं पे उससे वापस खींच करके अपना पैसा आप निकाल पाएंगे।
चाहे सफलता कहें, नई प्लानिंग कहें, सही लोगों का साथ समर्थन कहें, वो इस समय में देखने को मिलेगा। तो कहीं ना कहीं पे ये कहें कि बहुत ही ज्यादा दिमागी तौर पे आप यहां पे काम करने वाले हैं। एक होता है कि इंसान अपनी मेहनत हाथों पैरों से करता है, पसीना बहाता है, और दूसरा इंसान जो एसी के कैबिन में बैठ करके इतना ज्यादा दिमाग लगाता है जिससे कि करोड़ों का फायदा हो सके। और वही इस समय में शायद करोड़ों नहीं पर आप कुछ लाख रुपए का तो फायदा फिर भी उठा पाएंगे। ये समय इस बात पे निर्भर करेगा कि आप कहां पर हैं। जो करोड़ों की डीलिंग करता है वो करोड़ों का फायदा उठा सकता है, पर जो इंसान हजारों ही कमाता है उसको हजारों का ही फायदा हो पाएगा। ये सोच समझ करके आपको इस समय में बहुत ही चतुराई से अपना काम करना है। ऐसे समय में प्रॉपर्टी से रिलेटेड अगर कोई भी आप काम करते हैं, चाहे ब्रोकरेज का काम है, कमीशन एजेंट है, या ये कहा जाए बिल्डर है, तो इस समय में आपकी प्रॉपर्टी से रिलेटेड जो परेशानी थी वो फाइनली सुलझ सकती है, शानदार कमाई देखने को मिल सकती है। नेम ऑफ फेम की प्राप्ति और सही लोग जो हैं इस समय में आपका समर्थन करते नजर आएंगे। पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस जो है वो आपका स्ट्रांग इस समय में होता नजर आने वाला है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए खाकी ब्राउन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री। फिर बात करते हैं मिथुन राशि की, तो नाइन्थ हाउस में चंद्रमा है, प्रत्यारी तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 29 डॉट्स हैं, 33% सपोर्ट फिर भी मिलने वाला है। पर ऐसे समय में इस बात का ध्यान रखना है कि मान सम्मान में कहीं ना कहीं कमी देखने को मिल सकती है। आप एक्सपेक्ट बहुत ज्यादा कर रहे थे पर वो एक्सपेक्टेशंस आपकी पूरी हो नहीं पा रही। जहां पे बड़ी उम्मीद लगा करके गए थे कि यहां पे लोग मेरी प्रशंसा करेंगे, वहां पर कोई और इंसान की प्रशंसाएं हो रही है पर आपको साइड में छोड़ रखा है। इस कारण कहीं ना कहीं ईगो की फाइट कही जाए, मान सम्मान में कमी कही जाए, यह आपको इस समय आभास हो सकता है। ऐसे ही समय में घर परिवार वालों के साथ में या ये कहा जाए अपने लाइफ पार्टनर के साथ में इस समय में रूखा व्यवहार आप करते नजर आने वाले हैं, जिससे आपको स्वयं को रोकने की जरूरत है। ऐसे समय में व्यापारी वर्ग हो या नौकरी पेशा लोग, आप इस बात का ध्यान रखिएगा कि दूसरों के सपोर्ट में ज्यादा हैं, दूसरों के काम ज्यादा कर रहे हैं, दूसरों के लिए मेहनत ज्यादा कर रहे हैं, खुद को प्रायोरिटी नहीं बना रहे हैं, ये आपके लिए प्रॉब्लमैटिक सिद्ध हो सकता है। अच्छा खासा भला काम करता हुआ इंसान अचानक से नौकरी से निकाल दिया जाए सिर्फ इस वजह से कि काम खुद का जो है वो नहीं कर पा रहा, बल्कि दूसरों के काम बड़े अच्छे से कर रहा है। तो ऐसे समय में इस बात का ध्यान रखना है कि टीम प्लेयर तो है, पर टीम प्लेयर के साथ में खुद की परफॉर्मेंस पे भी ध्यान देना है। अब ऐसे समय में घर के जो बड़े बुजुर्ग हैं, आप इस बात का ध्यान रखिएगा कि धार्मिकता तो आपके अंदर एक तरफ बहुत ज्यादा बढ़ रही है, पर उसी तरफ यहाँ पे धार्मिकता को लेते हुए दान पुण्य करने की जो इच्छा है घर परिवार वाले, इससे आपको रोकने की कोशिश कर सकते हैं। ये कहा जाए कि आप बिना ये देखे कि क्या आपके पास में है, आप दान की तरफ आगे बढ़ेंगे और अब उम्मीद से ज्यादा दान कर बैठेंगे। इससे आपको थोड़ा इस बात पे ध्यान रखना है कि घर परिवार वालों का सुझाव क्या है, मत क्या है।
यहां पर जो गृहिणी है, आप खासतौर पे मन इस समय में अशांत पाने वाली हैं कि काफी ज्यादा चीजें हैं, छोटी-छोटी चीजें जो आपको इफेक्ट ज्यादा कर रही हैं और इन चीजों को बहुत ज्यादा तूल देने से, बहुत ज्यादा सोचने से, सिर्फ और सिर्फ इस बात के ऊपर मनन करके आप अपना मूड खराब कर बैठेंगी और कहीं ना कहीं घर का वातावरण भी इस वजह से खराब हो सकता है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पिंक कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फाइव। फिर बात करते हैं कर्क राशि की। एट्थ हाउस में चंद्रमा है, अधिमित्र तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 22 डॉट्स हैं, 67% यहाँ पे सपोर्ट मिल रहा है। पर इस बात का ध्यान रखना है कि यह समय जो है ये पारिवारिक अशांति का है, स्वयं के लिए कष्टकारक बन सकता है ये दिन, चाहे कहें मेंटली, फिजिकली यहाँ पे परेशानियां कुछ ज्यादा देखने को मिलेंगी। घर के जो बड़े बुजुर्ग हैं, खास तौर पे अगर आप किसी मेडिकल कंडीशन से गुजर रहे हैं, या ये कहा जाए जो कर्क राशि के लोग इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, अगर आप इस समय में स्किन एलर्जी से या ये कहा जाए कि माइग्रेन से परेशान होते नजर आ सकते हैं। स्वास्थ्य साथ नहीं देगा, जिसके कारण काम पे भी फोकस नहीं हो पाएगा और ऐसे समय में कहीं ना कहीं किसी ना किसी की ये कहा जाए प्रयासों से, दूसरे इंसान के प्रयासों से आपको इस समय में फायदा उठाने की कोशिश ज्यादा करनी चाहिए है, वरना अगर खुद के प्रयासों पर निर्भर रहे तो मान करके चलिएगा इस समय में कहीं ना कहीं से धोखा भी मिलेगा तो वहीं पे नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। घर परिवार वाले भी विद्रोह कर बैठेंगे और जो साथ निभाने वाले थे वो इस समय में किसी और के बहानों को सुन करके आपके विरोध करते नजर आएंगे। यहां पर यंगस्टर्स जो हैं, खासतौर पे आपको चेतावनी देना चाहूंगा कि बहुत ज्यादा इमोशनल होकर के दूसरे इंसान के लिए कहीं कूद ना पड़े दूसरे के प्रॉब्लम्स के अंदर। ऐसा करेंगे तो चोटिल होंगे आप और नुकसान भी उठाएंगे आप, और सामने वाला जो इंसान जिसके लिए आप खड़े हुए थे वो आपको रिकॉग्नाइज भी नहीं करेगा, ना ही आपको थैंक यू कहने वाला है। शुभ रंग ऐसे में रहेगा पिंक कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फाइव। फिर बात करते हैं सिंह राशि की। सेवेंथ हाउस में चंद्रमा है जो काफी ज्यादा पॉजिटिव है, मित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 27 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन 100% पॉजिटिविटी की तरफ इशारा करती है। अब ऐसे समय में सुख सुविधाओं की प्राप्ति कही जाए, शानदार कमाई कही जाए, अपनी बात को सामने रखना और उसको स्वीकार करवाना सबसे बड़ी बात यहां पे आज के दिन देखने को मिलेगी। डोमिनेट आप लोगों को बड़ी आसानी से कर पाएंगे। यहां पे दोनों हाथों से जो कमा सकते हो वो कमाने की स्थिति आज के दिन आपके सामने उपलब्ध है। बस बात यह है कि आप अपने आप को कहां रोकना चाहते हो। जो सामने तालाब है उस पूरे तालाब को खाली करोगे या उस तालाब में से एक एक करके एक एक लोटा ही भरते नजर आओगे। अब यह आप पर निर्भर करेगा कि आपके प्रयास जो हैं वो ज्यादा हैं या आधे प्रयास, कम प्रयास के अंदर आप ज्यादा से ज्यादा कमा करके बाहर निकलना चाहते हो।
ऐसे समय में शॉपिंग की तरफ अगर आप आगे बढ़ें या ये कहा जाए घर की सुख सुविधाओं को बढ़ाने के लिए आगे बढ़ें तो अवश्य ही काफ़ी ज़्यादा सुखद अनुभव इस समय में देखने को मिलेगा और घर परिवार का साथ समर्थन भी देखने को मिलेगा। जो बिजनेस पार्टनर्स हैं वो इस समय में कहीं ना कहीं फाइनेंसेस को लेकर के जो आप दोनों के बीच में विचार विमर्श हो रहा था, जिसको लेकर के बहुत ज़्यादा गर्मा गर्मी हो चुकी थी, आज के दिन वापस से उस बात को छेड़ करके देखिए, कहीं ना कहीं एक कॉमन ग्राउंड पे आकर के आप दोनों ही अप्रूवल अपना प्रोवाइड कर पाएंगे। यहाँ पे जो सरकारी नौकरी करने वाले लोग हैं आपके लिए भी काफ़ी ज़्यादा सुखद सिचुएशन आज के दिन बनने वाली है। अब ऐसे समय में ब्राइट पिंक कलर का इस्तेमाल अगर आप करते हैं तो आपके लिए शुभ साबित ज़रूर होगा और शुभ अंक रहेगा नंबर वन। फिर बात करते हैं कन्या राशि की, तो आपके लिए चंद्रमा आ चुके हैं सिक्स्थ हाउस में, अष्टक वर्ग में थर्टी डॉट्स हैं, पर प्रत्यारी तारा का साथ है जो ओवरऑल यहां पे आपकी सिचुएशन को 80% पॉजिटिविटी देने वाला है। अब ऐसे समय में ये कहें माताजी के साथ में कोई विचार विमर्श करना चाहते थे, गर्मा गर्मी ज्यादा हो गई, परेशानी हो गई, जो बात करने गए थे वो तो कर नहीं पाए, उल्टा झगड़ा ज्यादा बढ़ गया। अब इस समय में कोशिशें करनी है कि उस झगड़े को कैसे भी करके खत्म किया जाए, वापस से प्रेम जो है आप दोनों के बीच में हो सके, उसके लिए आपको प्रयास अवश्य ही करना चाहिए है। ऐसे समय में कमाई को लेकर के जितनी ज्यादा आप कोशिश करेंगे, जितनी ज्यादा आप मेहनत करेंगे, उतना ही ज्यादा बेहतर परिणाम इस समय में आपको देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे दो मत होते हैं, लोग कहते हैं कि प्रयास करूंगा तो कमाऊंगा तो जरूर, पर ऐसे कई लोग हैं जो प्रयास करने भर से भी कुछ नहीं कमा पाते, जो कमाते हैं वो कोई और उठा के लेके चले जाता है। तो ऐसे समय में इस बात की बिल्कुल भी प्रोबेबिलिटी नहीं है कि जो आप कमाएं वो कोई और आपसे छीन करके लेके जा सके। हेल्थ वाइज कोई परेशानी देखने को नहीं मिलेगी, बस इस बात का ध्यान रखना होगा कि थोड़ा धैर्यवान होकर के आपको आगे बढ़ना है, ज्यादा लक पर डिपेंडेंट नहीं होना है। अपने घर की जो महिलाएं हैं, माताजी हैं, लाइफ पार्टनर है, बहन है, बेटी है, तो उनके लिए इस समय में कोई ना कोई अच्छी चीज़ खरीद करके अवश्य शाम के समय घर पर लौटें तो आपके लिए और ज़्यादा बेहतर हो सकती है ये सिचुएशन। यहाँ पर ग्रीन कलर का उपयोग करना आपके लिए बहुत शुभ साबित होगा, तो शुभ अंक रहेगा नंबर वन। फिर बात करते हैं तुला राशि की, तो आपके लिए चंद्रमा अब आ चुके हैं फिफ्थ हाउस में, वध तारा का साथ है और अष्टक वर्ग में 24 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन 25% सपोर्टिव है और इसके कारण गलत सोच कहें, ये कहें कि खुली आंखों से सपने देखने की कोशिश करना, ये आपके लिए बड़ी परेशानी खड़ी करने वाला है। ये कहा जाए कि यात्रा कर रहे थे बहुत ज्यादा सोच करके कि यहां से तो फायदा ही फायदा मिलने वाला है, इस इंसान ने इतनी मुझसे बात कर ली है, अब तो बस मुझे कोई रोक नहीं सकता, और वहीं पे पहुंचने पर जो भी सपने थे चकनाचूर हो सकते हैं।
अपने किसी भी काम को बड़ी ही लगन से आप कर रहे थे और सोच रहे थे कि अनएक्सपेक्टेड जो आप गोल्स सेट कर चुके हैं, या ये कहा जाए कि फार फ्रॉम रियलिटी आप अपने आप को रख चुके थे, तो अब इस समय में जरूरी है कि वापस बैक टू रियलिटी आ जाएं, अपने आप को वापस धरातल पर लेकर के आ जाएं, क्योंकि जो प्रयास हैं और जो उम्मीदें हैं उसके बीच में बहुत बड़ा अंतर देखने को मिल सकता है। यहां पे चालाकी, चतुराई, सोच समझ करके आगे बढ़ना, शब्दों का प्रयोग करना बहुत जरूरी रहेगा। कई जगहों पर आप इमोशनल होकर के कहीं ऐसे कमिटमेंट दे बैठेंगे जो आप पूरे ना कर पाएं। इसके लिए बहुत ज्यादा ध्यान रखने की जरूरत है। यहीं पे जो नौकरी पेशा लोग हैं, आप खासतौर पे इस समय में अपने सीनियर्स का गुस्सा देखने वाले हैं, उनका सामना करने वाले हैं। यहां पर पर्पल कलर का इस्तेमाल अवश्य कीजिएगा। तो शुभ अंक रहेगा नंबर टू। फिर बात करते हैं वृश्चिक राशि की। आपके लिए फोर्थ हाउस में चंद्रमा है, जन्म तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में 27 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन देखी जाए तो 25% सपोर्ट की है और ऐसे समय में घर परिवार के अंदर विरोध देखने को जरूर मिलेगा। कोई भी कोशिश कर लीजिए, इस समय में कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से आपको शिकार बनाया जाएगा, चाहे वो घर परिवार के ही लोग हों। गुस्सा दिलाएंगे, आपसे कुछ कहलवाएंगे, उसके बाद में आप ही के विरोध यहां पे करते नजर आएंगे, या ये कहा जाए आपके मुंह से कुछ ऐसा निकल पड़े जिसके कारण घर परिवार वाले आपकी तरफ नाराजगी जताएं। ये इस समय में देखने को मिलेगा। तो वहीं पे जो नौकरी करने वाले हैं, आप भी इस समय में ध्यान रखिएगा कि कहीं ना कहीं कोई महिला मित्र जो है उसके साथ में बात करते हुए या ये कहें गॉसिप करते हुए आप कुछ ऐसा बोल पड़ेंगे जिसके कारण आपके ऊपर एक्शन लिया जा सके, या ये कहें कि कहीं ना कहीं से आपको फंसाने की कोशिश या प्रयास यहां से शुरू किए जा सकें। तो उसके लिए बहुत संभल करके, बहुत सोच समझ करके शब्दों का प्रयोग कीजिएगा। ऐसे ही समय में दूसरों का मजाक जो है वो कड़वा लग सकता है। सामने वाला प्रयास मेहनत की आपको कर रहा था, आपके लिए अच्छा करने के प्रयास कर रहा था, पर उसके प्रयास को इस समय में धुतकारते हुए आप नजर आएंगे। यह कहा जा सकता है कि सामने वाले की कोशिश नहीं बल्कि रिजल्ट को आप देख करके इस समय में ज्यादा परेशान होते नजर आएंगे। यहां पर रिजल्ट ओरिएंटेड आप ज्यादा हैं। इस बारे में आप जितनी ज्यादा मेहनत कर सकें, अपने आप को जितना बेहतर बनाने की कोशिश करें, उतना ज्यादा बेहतर रहेगा। और वहीं पे घर के अंदर जो छोटे बच्चे हैं, ये कहें पुत्र हैं पुत्री हैं, तो उनके लिए इस समय में कोई भी बहसबाजी करते हैं, मनमुटाव होता है, तो उसको वहीं पे छोड़ करके शांत रहना बेहतर रहेगा। कुछ ज्यादा ही एग्रेसिव हो जाते हैं, कुछ गलत शब्दों का प्रयोग कर लेते हैं, या तो फिर ये कहा जाए कि हाथ उठाने की कोशिश करते हैं, तो आपको इस चीज से जरूर इस समय में परहेज करना चाहिए, वरना आपकी छोटी सी जो ये क्षण भर का गुस्सा है ये सामने वाले को चोटिल कर सकता है, या ये कहें कि जीवन भर के लिए एक निशान उन पर छोड़ सकता है। तो इसके लिए बहुत सोच समझ करके आपको आगे बढ़ने की जरूरत है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्राउन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फोर।
फिर बात करते हैं धनु राशि की, तो आपके लिए चंद्रमा आ चुके हैं थर्ड हाउस में, जो पॉजिटिव सिचुएशन लेके आ रहे हैं। अष्टक वर्ग में जबरदस्त सैंतीस डॉट मिल रहे हैं और संपत तारा का साथ है। ओवरऑल सिचुएशन देखें हंड्रेड परसेंट इस समय में आपके लिए पॉजिटिव है। अब यहां पे थोड़ा सा पेशेंस रखने की जरूरत है, थोड़ा सोच समझ करके आगे बढ़ने की जरूरत है, क्योंकि हर जगह पर फायदा ही फायदा है। जो भी काम करोगे फायदा उसमें जरूर मिलेगा। बस ये आपको डिसाइड करना है कि आपके पास में जो रिसोर्सेज हैं उसको किस तरीके से आप अलोकेट कर सकते हैं ताकि सबसे ज्यादा फायदा कमा पाएं। ऐसे समय में चाहे लैंड प्रॉपर्टी बिल्डिंग से इन्वेस्टमेंट्स करने हो, शेयर मार्केट कमोडिटी मार्केट में इन्वेस्टमेंट करना हो, सोने और चांदी में इन्वेस्टमेंट करना हो, तो ये सभी चीजें आपके लिए बहुत बहुत ज्यादा फायदेमंद सिद्ध होने वाली हैं। ओवरऑल दिन देखा जाए तो हर तरीके से आपके लिए फायदेमंद सिद्ध होगा। चाहे लोगों से मेल मुलाकात करना चाहते हो, अट्रैक्शन इतना ज्यादा है कि लोग खींचे चले आएंगे, आपकी बातों में हाँ में हाँ मिलाने वाले होंगे। वहीं नौकरी पेशा इंसान इस समय में अगर प्रयास कर ले, छोटा सा भी प्रयास कर ले कि अपने आप को कैसे आगे बढ़ा सकता हूं, बेटर अपॉर्चुनिटी कहां पे लेके आ सकता हूं, अपने कैरियर के अंदर एडवांसमेंट कैसे ला सकता हूं, तो इसके छोटे से प्रयास भी आपको बहुत बड़ा परिणाम इस समय में दे सकते हैं। यहां पर यह कहूं कि लक्ष्मी स्वयं चल करके घर आ रही है, तो ऐसे में गलत नहीं होगा कि आप जो भी प्रयास करें उसमें आपको इस समय में पैसा अवश्य मिलने वाला है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए रेड कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फाइव। फिर बात करते हैं मकर राशि की, और आपके लिए चंद्रमा आ चुके हैं सेकंड हाउस में। शेम तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में 25 डॉट्स हैं, 75% सिचुएशन सपोर्टिव है। अब ऐसे समय में यंगस्टर्स जो हैं, स्टूडेंट्स जो हैं, खास तौर पे आपको कहूंगा कि कोई भी एग्जाम अटेंड कर रहे हो, कोई भी पेपर दे रहे हो, कोई टेस्ट अटेंड कर रहे हो, तो थोड़ा सा रिलैक्स होकर के पहले पढ़ करके फिर आप अपना एग्जाम देना शुरू कीजिएगा। अपने आप को पहले काम कर लीजिएगा, क्योंकि प्रयास आपके अच्छे हैं, मेहनत आपकी पूरी है, पर एक मोमेंट के अंदर जो आप जस्टिफाई कर सकते थे चीज को, आप सही से एक चीज को एनालाइज कर सकते थे, वो एनालाइज ना करने के कारण आपको इस समय में नुकसान उठाना पड़ सकता है। तो इसका ध्यान रखते हुए थोड़ा अपने आप को यहां पे कंपोज करके फिर आगे बढ़िएगा। दूसरी बात, जो भी इस समय में व्यापारी वर्ग के हैं, बिजनेस पर्सन्स हैं, आप अगर कोई भी नए चीजों को इंट्रोड्यूस करना चाहते हैं तो थोड़ा सा आपको इंतजार करना होगा। जो एग्जिस्टिंग आपका मॉडल है उसको इस समय में चला करके आपको आगे बढ़ना है। मैं ये कहूंगा कि घसीट करके आगे बढ़ना पड़े तो कोई गलत बात नहीं होगी, पर ऐसे में कोई नए इन्वेस्टमेंट करने से, कोई नई तकनीक को इस्तेमाल करने से परहेज कीजिएगा, वरना नुकसान बढ़ सकता है, या ये कहा जाए कि जो प्रॉफिट था प्रॉफिट घट सकता है। यहां पर गृहिणी जो है, खास तौर पे आपको ध्यान रखना है कि घर के अंदर जो दूसरी महिलाएं हैं उनके साथ में विवाद इस समय में बढ़ करके आपके लिए परेशानी हो सकती है। चाहे वो ये कहें कि घर के अंदर जो बाकी पुरुष हैं वो आपका विद्रोह कर बैठे हैं, या तो फिर आपको डांट फटकार लगा दें, उसका सामना आपको करना पड़ेगा। तो बहुत ही ज्यादा इस समय में दूसरी महिलाएं जो हैं घर में, उनके साथ में सोच समझ करके बात कीजिएगा। यहां पर रेड कलर का इस्तेमाल करना आपके लिए शुभ साबित होने वाला है, तो शुभ अंक रहेगा नंबर फोर।
फिर बात करते हैं कुंभ राशि की। आपके लिए चंद्रमा आ चुके हैं राशि भाव में ही, शेम तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में 28 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन देखी जाए तो 100% पॉजिटिविटी की बन रही है और ये लगातार 31 की रात्रि तक बनी रहेगी। मैं ये कहूंगा कि एक तारीख जब होगी, एक जून जब होगी, तब जाकर के सेकंड हाउस में चंद्रमा जाएगा और वहां पे भी ज्यादा आपके लिए परेशानी नहीं होगी। पर ये जो अभी समय है इसका सही तरीके से उपयोग आपको करना ही होगा अगर आप आगे बढ़ना चाहते हैं, अपने सपनों को सच करना चाहते हैं। चाहे दाम्पत्य जीवन की बात कही जाए तो इस समय में सुखमय अवश्य रहने वाला है। परिवार का पूरा सपोर्ट मिलेगा, खास तौर पे यहां पर पिताजी का साथ और समर्थन आपको देखने को मिलेगा। उनके सोर्सेज हैं, उनके लिंक्स हैं, उनके फाइनेंसेस हैं, उसका सही उपयोग आप करके अपने आप को आगे बढ़ा पाएंगे। यहां पर अगर यह कहा जाए कि प्रॉपर्टी से रिलेटेड अगर कोई बहुत बड़ा डिसीजन है तो फैमिली के साथ में लेकर के देखिए, आपके लिए अवश्य ही ये डिसीजन बहुत ही ज्यादा कारगर और प्रॉफिटेबल सिद्ध हो सकता है। यहीं पे अगर समाज की बात की जाए तो समाज में ख्याति की प्राप्ति अवश्य ही होने वाली है, मान सम्मान की प्राप्ति होगी और कोई ना कोई आपका सपना, चाहे कोई खरीदारी का हो, कोई चीज की लेने की बात हो या फिर कहीं पहुंचने की बात हो, तो वो इस समय में सपना सच होता नजर आने वाला है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रीन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 8। फिर बात करते हैं मीन राशि की। ट्वेल्थ हाउस में चंद्रमा है, विपत तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 38 डॉट्स है। ओवरऑल सिचुएशन देखी जाए तो ये सिचुएशन 40% सपोर्ट की है। अब यहां पर फाइनेंसेस से परेशानी नहीं है, पर मानसिक तौर पे उत्पीड़न अवश्य ही देखने को मिलेगा। चाहे दोस्त हैं, दोस्त के साथ में बहुत अच्छे से आप चल रहे थे, पर यहां पर पॉलिटिक्स को लेके या किसी दूसरी बात को लेकर के इस तरीके से झगड़ा बढ़ सकता है कि एक दूसरे से बात तक करना अच्छा यहां ना हो। यहीं पे विरोध जो है दोस्तों का आप बढ़ चढ़ के करने वाले हैं। शब्दों पर इस समय में जोर है वो बहुत ज्यादा देखने को मिलेगा। ये कहा जाए कि अब शब्दों का प्रयोग जो है वो आप ज्यादा करते नजर आएंगे कि एक ही सेंटेंस के अंदर 6 गालियां हो तो ऐसा सेंटेंस आज के दिन आप बोलते नजर आने वाले हैं, क्योंकि फ्रस्ट्रेटेड आप ज्यादा हैं मानसिक तौर पे। यहीं ये कहना गलत नहीं होगा कि आप रिस्क बहुत बड़ा लेना चाहते हो, हर कोई उससे आपको मना कर रहा है, पर आप हैं जो उस बात को मानना नहीं चाहते। अगर अपने आप को बचा करके रखना है, ये कहा जाए नुकसान से अपने आप को बचाना है, तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि दूसरों की बात एक बार के लिए सुन लीजिएगा। कोई भी ऐसा बड़ा फाइनेंशियल डिसीजन जो रिस्क से भरा है उसको लेने से परहेज कीजिएगा। हो सकता है कि दूसरों की इस समय लॉटरी लग जाए, पर आप जो लॉटरी के हकदार होकर के यहां पे घुसे हैं, आपको भी नुकसान उठाना पड़ सकता है। ऐसे समय में दूसरों के षड्यंत्रों में फंस करके अपना नुकसान करवा सकते हैं। इसके लिए बहुत सोच समझ के आगे बढ़िएगा। खास तौर पे जो बड़े बुजुर्ग हैं घर के, आपको पैरों से रिलेटेड, जॉइंट्स से रिलेटेड, एंकल से रिलेटेड परेशानियां इस समय में झेलनी पड़ सकती हैं और उसके लिए हो सके तो कोई भी लेबर इंटेंसिव काम है जिसके अंदर बहुत ही ज्यादा मशक्कत लगती है तो उससे परहेज कीजिएगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ऑरेंज कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 8। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। अब हम बात कर रहे हैं विशेष उपाय की, यानी कि नारियल के 3 ऐसे विशेष उपाय जिनको करने से आपकी मनोकामना पूरी हो सकती है। सनातन परंपरा में किसी भी शुभ काम के लिए, पूजा पाठ के लिए पहले नारियल का किसी ना किसी रूप में प्रयोग अवश्य किया जाता है। यह हमारी परंपरा है। नारियल कहें या श्रीफल, इसकी शुभता और सफलता का प्रतीक माना जाता है। नारियल धन के देवी माता लक्ष्मी का भी प्रतीक माना गया है। मान्यता यह है कि किसी भी काम को करने से पहले नारियल को फोड़ने पर दुख और दुर्भाग्य दूर हो जाते हैं। कार्य विशेष में बगैर किसी बाधा के सफलता मिल जाती है। और ज्योतिष में भी नारियल के तमाम सरल और प्रभावी उपाय बताए जाते हैं। अगर जिन्हें आप कर लें तो कुंडली में स्थित नवग्रहों से जुड़े दोष जो हैं वो दूर हो सकते हैं, सुख समृद्धि की प्राप्ति हो सकती है। तो ऐसे ही कुछ विशेष उपाय आज मैं आपको बताने जा रहा हूं। सबसे पहले शनि के दोष के लिए आपको एक उपाय बता रहा हूं। कुंडली में अगर शनि दोष है और उसके कारण तमाम तरह की परेशानियों से आप जूझ रहे हैं, तो ऐसे समय में अपनी मनोकामनाओं को पूरा करने के लिए शनिवार के दिन किसी भी नदी में पवन पुत्र श्री हनुमान जी के मंत्र ओम रामदूताय नमः, इस मंत्र का मन ही मन जाप करते हुए आप इस नारियल को प्रवाहित कर दें। उनका ध्यान करते हुए शनि संबंधी कष्ट से मुक्ति पाने की कामना जाहिर करें। मान्यता यह है कि यह करने से, नारियल से जुड़े इस उपाय को करने से आपके जीवन से जुड़ी शनि की सनसनी दूर हो जाती है। दूसरा उपाय, अगर आपको हर समय अपने घर में किसी नकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होने का खतरा बना रहता है तो इससे बचने के लिए आपको एक साधारण, सरल और असरदार उपाय बता रहा हूं। अपना मेन गेट जो है, मुख्य द्वार जिसे आप कह सकते हैं, वहां पर एक लाल रंग के कपड़े में नारियल बांध करके घर के अंदर की तरफ आपको टांग देना है। ऐसा उपाय करने से आप हमेशा बुरी बलाओं से बचे रहेंगे। आपके घर में सुख सौभाग्य का प्रवेश हमेशा होता रहेगा। और तीसरा और अंतिम उपाय, वैवाहिक जीवन को किसी की भी नजर लग जाए तो हर समय कलह बना रहता है, झगड़ा होते रहता है। कई बार देखा जाता है कि कपल बहुत ज्यादा एक दूसरे से प्रेम करते हैं, हर जगह जाहिर भी करते हैं, हर कोई देख करके वाहवाही करता है, हर कोई कहता है कि जोड़ा हो तो तुम्हारे जैसा हो, पर ऐसे ही कहने वालों में कई लोग बुरी नजर भी लगा बैठते हैं। तो ऐसी बुरी नजर को दूर करने के लिए घर में एकाक्षी नारियल लेकर के आप आए, उसे अपने पूजा घर में आपको रखना है। मान्यता यह है कि एकाक्षी नारियल अगर रखा जाए, उसकी पूजा की जाए तो वैवाहिक सुखों की प्राप्ति होती है। घर परिवार में प्रेम और सामंजस्य हमेशा बना रहता है।
इतने छोटे, असरदार और सरल उपाय करने से आप अपने जीवन में सकारात्मकता ला सकते हैं, बेहतर बदलाव ला सकते हैं और अपनी मनोकामनाओं को पूर्ण कर सकते हैं। आशा करता हूं आपको ये आज का एपिसोड अवश्य ही पसंद आया होगा और अगर पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इस एपिसोड को लाइक करके अपने दोस्तों के बीच में जरूर शेयर कीजिएगा। हमेशा की तरह प्रार्थना आप सभी के लिए यही करता हूं कि आपका और हमारा परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे और सुरक्षित रहे। घर में बड़े बुजुर्गों का साथ और आशीर्वाद हमेशा हमारे साथ में बना रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।